हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel J N K study and job updates में। तो दोस्तों आज की video में हम बात करने वाले हैं mutual Funds में regular mutual regular dividend mutual funds और दूसरी category direct mutual funds, direct growth mutual funds. इनमें क्या डिफरेंस है? काफ़ी सारे दोस्तों की मेरे पास क्वेरी आ रही थी, सर आप इनका जिक्र तो करते हो अपनी video में लेकिन इनको डिटेल में समझाओ। तो आज की video बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली दोस्तों, आपके लिए ये जानना बेहद ज़रूरी है, नहीं तो आप गलत mutual fund में इन्वेस्ट करोगे तो आपको कमीशन ज़्यादा देना पड़ेगा, जो कि सही चीज़ नहीं है। तो चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, video को लाइक नहीं किया तो video को लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे सोशल मीडिया लिंक्स मिल जाएंगे दोस्तों, उनको ज़रूर से ज्वाइन कीजिएगा। तो मेरे jammu kashmir के प्यारे दोस्तों, video को शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़, कोई भी mutual fund लेने जाओगे वो एक mutual fund आपको दो कैटेगरी में मिल जाएगा। पहला रेगुलर डिविडेंड, इसको समझते हैं। रेगुलर का मतलब कि जो फंड मैनेजर तो आपसे कमीशन लेगा ही लेगा और जो आपका प्लेटफॉर्म है वो भी आपसे कमीशन लेगा, तो यहाँ पे आपको कमीशन ज़्यादा देनी पड़ती है। साथ में वर्ड जुड़ा होता है डिविडेंड। डिविडेंड का मतलब कि जितना भी रिटर्न आपका साल का बना वो आपके अकाउंट में डाल दिया जाएगा। जो आपने पैसा इन्वेस्ट करा था वो इन्वेस्ट रहेगा, अगले साल जितना इंटरेस्ट बनेगा वो आपके अकाउंट में आता रहेगा। इसका फ़ायदा नहीं है, नुकसान है। क्यों? इंटरेस्ट लेके आप खाते रहोगे लेकिन जो पैसा है वो उतने का उतना रहेगा और टाइम के साथ ग्रो नहीं कर पाएगा। तो रेगुलर मान लो आप लेना चाहते हो एस बी आई का small cap fund, small cap लो, लेकिन रेगुलर डिविडेंड उसके साथ लगा होगा पक्का, उसको नहीं लेना है। उसी S B I small cap को किस में लेना है, नीचे ही उसी में ऑप्शन होगा डायरेक्ट ग्रोथ। डायरेक्ट का मतलब क्या होता है, इसमें आपको प्लेटफॉर्म को कोई फीस नहीं देनी होती, सिर्फ फंड मैनेजर को एक्सपेंस रेशियो उसकी कमीशन देनी होती है। तो इस mutual fund में जो कमीशन होती है वो कम देनी पड़ती है। इसमें ग्रोथ का मतलब क्या है, कंपाउंडिंग। कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है कि जो भी आपका ईयरली इंटरेस्ट बनता है उस इंटरेस्ट को उस इंटरेस्ट को री इन्वेस्ट कर देता है mutual fund, जिससे कि कंपाउंडिंग का फैक्टर आपको मिलता है और लॉन्ग टर्म में जो आपका पैसा होता है वो काफ़ी ज़्यादा बनता है। दोस्तों ये कुछ मेजर डिफरेंसेस थे दोस्तों रेगुलर डिविडेंड mutual fund में और कौन से direct ग्रोथ mutual fund में, इनका आपको ध्यान रखना है। ठीक है, video अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अब बात करते हैं कि दो सर, काफ़ी सारे बच्चे मेरे से ये भी क्वेश्चन पूछते हैं कि सर जब हम mutual fund लेने जाते हैं तो वहाँ पे काफ़ी सारे, पहले तो एक चीज़ बता दूं आपको, कभी भी mutual fund लेना ना ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ग्रो का दे दूंगा, एंजल वन का दे दूंगा, कुबेरा का दे दूंगा। किसी भी बैंक में जाके mutual fund मत मांगना। बैंक में mutual fund मांगोगे जाके वो थमा देंगे आपको रेगुलर वाला। क्यों? क्योंकि उसमें बैंक का कमीशन जुड़ेगा। मैंने बताया था प्लेटफॉर्म का कमीशन जुड़ता है। किसी भी बैंक वगैरह में जाके मत लेना, फिर से बता रहा हूँ।
ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से लो, उसमें फ़ायदा है कि आपको रेगुलर का ऑप्शन भी मिलेगा लेकिन डायरेक्ट का भी मिलेगा। बैंक वाला पूछ लेना उससे, अगर आपको विश्वास नहीं होता ना, बैंक में जाना, बोलना सर मेरे को आपका mutual fund चाहिए, बोलेगा कौन सा, बोलना सर इंडेक्स वाला चाहिए या फिर आपका लार्ज कैप चाहिए, बोलेगा ठीक है, बोला सर इसका नाम बताना, वो बोल देगा कि फलाना बैंक आगे ये mutual fund, बोला सर ये डायरेक्ट है कि रेगुलर है, वो रेगुलर बोलेगा आपको, और बताएगा नहीं कि रेगुलर और डायरेक्ट में फ़र्क क्या है, इस चीज़ का ध्यान रखना। और बैंक में जाओगे, बैंक सिर्फ अपने दो तीन mutual fund बताएगा, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जाओगे आपको हज़ारों mutual fund मिल जाएंगे अलग अलग कंपनीज़ के, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।